Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और झारखंड टेट एग्जाम 2024 के क्लासेस में आप सभी का ग्रांड वेलकम है। तो टेट में हम लोग अभी एसएसटी के पेपर को कवर कर रहे हैं। एसएसटी यानी आपका सोशल साइंस। सोशल साइंस में सबसे ज़्यादा जो प्रश्न पूछा जाएगा वो आपका इतिहास से पूछा जाएगा, history से पूछा जाएगा। अगर आपने नए सिलेबस को देखा है तो आपने देखा होगा एसएसटी में सबसे ज़्यादा वृहद सिलेबस किसका है, history का है। और history में आपको एंशियंट इंडियन history पढ़ना है, है ना, मिडाइवल, उसका मॉडर्न, फिर वर्ल्ड हिस्ट्री, सारे सिलेबस को इंक्लूड कर दिया गया। लेकिन क्या पढ़ना है आपको वो स्मार्ट तरीके से पढ़ना होगा, क्योंकि history का सिलेबस बहुत बड़ा है, उतना आपको करना नहीं है, ठीक है। लिमिटेड तरीके से वैसे चीज़ों को हमें टच करना जहाँ से प्रश्न आएंगे ही। इसलिए मैंने ऐसे प्रश्नों का सेट बनाया जहाँ से प्रश्न आएंगे, हंड्रेड परसेंट आएंगे, है ना। तो आपको सेट से सीधे प्रश्न मिलने वाला है। आज हमारा history रहेगा। history में हम लोग क्या देखेंगे, modern Indian history and world history से जुड़े हुए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। मॉडर्न इंडियन history और वर्ल्ड हिस्ट्री से जुड़े हुए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो चलिए प्रश्नों को सॉल्व करने का सिलसिला आरंभ करते हैं। पहला प्रश्न आप सभी के लिए, जो कि आपका पहले मॉडर्न इंडियन history का है। सत्यशोधक समाज के संस्थापक थे। सत्यशोधक समाज की स्थापना की गई थी, जिनका काम था क्या, समाज के जो निचले तबके के लोग हैं उनको जो उच्च तबके के लोग हैं उनके बराबरी तक लाना और समानता का अधिकार के लिए फाइट करना। तो इसके संस्थापक कौन थे, we are Ambedkar, Narayan Guru, Jyotiba Phule या दयानंद सरस्वती। तो सत्यशोधक समाज के संस्थापक थे आपका ज्योतिबा फुले। सी नंबर आपका आंसर हो जाएगा, option number C Jyotiba Phule. Next, Sharda अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह के न्यूनतम आयु क्रमशः निर्धारित की गई थी। जी हाँ, शारदा एक्ट आया था बाल विवाह को मिटाने के लिए, कब, 1929 में, और किसके प्रयासों से, हरविलास शारदा, इसीलिए इसका नाम है शारदा अधिनियम। जो इसके कह सकते कि इस एक्ट को लाने में जिनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही वो थे हरविलास शारदा, उन्हीं के नाम पर इस एक्ट का नाम आया क्या, शारदा अधिनियम। कब आया था, उन्नीस सौ उनतीस में। इसमें लड़की और लड़कियों का जो विवाह का उम्र है ना वो फिक्स कर दिया था। तो कितना था लड़कियों का, कितना था लड़कों का, ये पूछा जा रहा है। लड़कियों का चौदह वर्ष, लड़के का अठारह वर्ष, लड़की का पंद्रह वर्ष, लड़के का इक्कीस वर्ष, लड़की का सोलह वर्ष, लड़के का बाईस वर्ष, या लड़की का बारह वर्ष और लड़के का सोलह वर्ष। तो जी हाँ, उन्नीस सौ उनतीस के शारदा एक्ट के अनुसार लड़कियों के विवाह की उम्र चौदह वर्ष और लड़के के लिए अठारह वर्ष निर्धारित की गई थी। यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। गर्ल्स के लिए फोर्टीन ईयर और बॉयज़ के लिए एटीन ईयर। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, ब्रिटिश सरकार द्वारा अठारह सौ सत्तावन में निम्नलिखित में से कौन से तीन विश्वविद्यालय स्थापित किए गए? जी हाँ, भारत में पहली बार यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई और एक साथ तीन यूनिवर्सिटी बनी। कब? 1857 में। वो कौन कौन से तीन यूनिवर्सिटी थे वो आपको बताना है। कलकत्ता, बम्बई एवं पंजाब, कलकत्ता, बम्बई एवं दिल्ली, कलकत्ता, मद्रास एवं बम्बई, और तीसरा है आपका कलकत्ता, मद्रास एवं बनारस। तो यहाँ तीन यूनिवर्सिटी जो बनाए गए थे वो आपका कलकत्ता, मद्रास और मुंबई। तो कहाँ पर है ये? आपका ऑप्शन नंबर सी नंबर मिल रहा है, कलकत्ता, मद्रास और मुंबई। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, सती प्रथा को समाप्त कराने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? सती प्रथा को इंडिया से समाप्त किया गया, इसके लिए एक्ट लाया गया कब? 1829 में। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किस सुधारक की थी? केशव चंद्र सेन की, राजा राम मोहन राय की, डी के कर्वे की या ईश्वर चंद्र विद्यासागर की? इसको समाप्त कराने में महत्वपूर्ण भूमिका थी आपका राजा राम मोहन राय की, जिन्होंने, जिनके प्रयास से अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा समाप्त हुआ। और किनके कार्यकाल में, ये पूछा किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में, तो वो Lord William Bentinck, Lord William Bentinck के काल में ये सती प्रथा उन्होंने समाप्त किया। और इसके जो, जो जिन्होंने बहुत ज़्यादा प्रेशर डाला समाप्त करने के लिए वो थे Raja Ram Mohan Roy. Option number B. Next, Swaraj party के संस्थापकों में से एक थे। स्वराज पार्टी की जो स्थापना की थी उनमें से कौन इसके एक थे, उससे जुड़े हुए, ये पूछा जा रहा है। तो स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1922 में। और क्यों हुई थी आपको बताते चलें कि जब असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने अचानक से वापस ले लिया है ना, और तो इससे निराश होकर स्वराज पार्टी की स्थापना की गई। और किसने किया, तो उसमें से आपको एक को चूज करना है। इसमें दो व्यक्ति थे आपके, आपके मोतीलाल नेहरू और सी आर दास। तो यहाँ पे दोनों में से किसका नाम दिख रहा है आपको? मोतीलाल नेहरू। जी हाँ, तो मोतीलाल नेहरू कौन थे? जवाहरलाल नेहरू के फादर थे। तो मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी और इसके साथ थे सी आर दास। दोनों ने मिलकर स्वराज पार्टी बनाया था 1922 में। चलिए नेक्स्ट, अमेरिका में नागासाकी में परमाणु बम गिराया गया। चलिए वर्ल्ड हिस्ट्री का क्वेश्चन आ गया। अमेरिका में नागासाकी में परमाणु बम गिराया गया। नागासाकी में कब परमाणु बम गिराया गया? तो नागासाकी कहाँ है आपका? जापान। नागासाकी कहाँ है? तो जापान में है। तो जापान पर परमाणु बम अमेरिका ने गिराया था सेकेंड वर्ल्ड वार में। सेकेंड वर्ल्ड वार में अमेरिका ने जापान पर परमाणु बम गिराया था दो शहरों में, एक था हिरोशिमा, दूसरा था नागासाकी। तो आपसे पूछा था नागासाकी में कब परमाणु बम गिराया था? तो नागासाकी में 6 अगस्त 1945, 9 अगस्त 1945 या 7 अगस्त 1944 या 15 अगस्त 1943। तो जी हाँ, 1945 में ही इन्होंने दोनों बम गिराया था, हिरोशिमा में 6 अगस्त को और नागासाकी में 9 अगस्त को। तो 9 अगस्त कहाँ है? बी नंबर आपका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, ये भी आपका वर्ल्ड हिस्ट्री से जुड़ा हुआ प्रश्न है। बोल्शेविक क्रांति के नायक कौन थे? तो बोल्शेविक क्रांति कहाँ हुई थी ये भी पूछा सकता है। तो बोल्शेविक क्रांति कहाँ हुई थी? रूस में।
बोल्शेविक क्रांति कहाँ हुई थी? रूस में। कब हुआ था? 1917 में, 1917 में बोल्शेविक क्रांति रूस में हुई थी 1917 में। और इसके नायक कौन थे? मार्क्स, लेनिन, माओ या स्टालिन? इसके नायक थे आपके लेनिन। इसके नायक कौन थे? लेनिन। बोल्शेविक क्रांति हुई थी रूस में, इसके नायक थे लेनिन, इसके नेतृत्व में ही बोल्शेविक क्रांति हुई थी। Next question number eight, question number eight है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में दांडी यात्रा की को किसकी शुरुआत माना जाता है? भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में दांडी यात्रा आरंभ की गई थी गांधी जी के नेतृत्व में, और इसके बाद एक बहुत बड़ा आंदोलन शुरुआत हुआ। दांडी यात्रा के बाद एक बहुत बड़ा आंदोलन भारत में शुरुआत हुआ। तो दांडी यात्रा किस आंदोलन का शुरुआत माना जाता है? स्वदेशी आंदोलन, होम रूल आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन या सविनय अवज्ञा आंदोलन? तो साथियों ये दांडी यात्रा जो किया गया था ना, नमक कानून के विरोध में गांधी जी ने किया था, और ये आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन के आरंभ में दांडी यात्रा को किया गया था। ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। नेक्स्ट, संविधान निर्मात्री सभा की पहली बैठक कब हुई? आप सभी अवगत होंगे, इस भारतीय संविधान को बनाने के लिए एक संविधान सभा बनी थी जिसे संविधान निर्मात्री सभा कहा जाता है। तो जब संविधान के निर्माण के लिए इनकी पहली बैठक हुई, कब हुई ये पूछा जा रहा है। संविधान को बनाने के लिए इसकी पहली बैठक कब हुई संविधान निर्मात्री सभा की? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस या छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस। तो संविधान निर्मात्री सभा या संविधान सभा की पहली बैठक आपका 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी? महात्मा गांधी की आत्मकथा का नाम क्या है? माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ। ये इंग्लिश में है, लेकिन इसको जो गांधी जी ने जब लिखा था तो किस भाषा में लिखा था? हिंदी, गुजराती, मराठी या अंग्रेजी? तो गांधी जी ने इसे गुजराती में लिखा था। My experiment with truth Gandhi ji ने जो अपनी आत्मकथा लिखी है वो मूल रूप से किस भाषा में थी? तो गुजराती, क्योंकि वो गुजरात के थे। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर, अ, सी राइट आंसर है। तो चलिए आज के सेट को हमने बना लिया है, जहाँ पर हमने मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री और वर्ल्ड इंडियन हिस्ट्री से जुड़े हुए एक सेट को बनाया। ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम्स में आएंगे, हो सकता है ये जो मैंने प्रश्न बताया आपको हूबहू एग्जाम में ऐसे ही मिल जाए। तो चलिए कोई फिर से एक नए सेट के साथ हम लोग कल मिलते हैं और एक नए क्लासेस के साथ, जहाँ पे हम लोग कल अभी झारखंड टेट के सभी विषयों को एक साथ पैरेलल तरीके से लेकर चल रहे हैं, जहाँ पर हिस्ट्री को भी आरंभ कर दिए हैं, ज्योग्राफी भी चल रहा है आपका, पॉलिटिकल भी चल रहा है ना, इकोनॉमिक्स भी चल रहा है एसएसटी में। इसके अलावे हम लोग हिंदी और अंग्रेजी और मैथ वन टू फाइव के लिए उसको भी स्टार्ट किए हुए हैं, सीडीपी को भी स्टार्ट किए हुए हैं, यानी सभी विषयों की क्लासेस चल रही है और बड़े ही यूनिक तरीके से हम लोग क्लासेस कर रहे हैं कि प्रैक्टिस सेट के साथ साथ डिस्कशन भी करते जा रहे हैं, यानी कम समय में ज़्यादा तैयारी कैसे हो, इसके लिए बेस्ट उपाय यही है। तो आप भी चाहते हैं कि आप तैयारी करें और जेटेट में निश्चित रूप से सफल हों तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, एग्जाम फाइटर नंबर वन के साथ जुड़ सकते हैं। और एग्जाम फाइटर नंबर के साथ जुड़ने के लिए दोस्तों क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लें ताकि फर्दर जो भी क्लासेस की वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन जाए और आप उसे क्लासेस को देख सकें। इसके अलावा अगर आपको नोट्स चाहिए तो नोट्स के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, वहाँ से आपको पीडीएफ नोट्स भी अवेलेबल हो जाएगी। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए क्लासेस में। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1.